अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो एक रेसिपी जो आपको मज़ा देगा बहुत सी चीज़ों का, इसमें आपको garlic bread का मज़ा भी आएगा, मिस्सी रोटी का भी मज़ा आएगा, आलू के पराठे का मज़ा आएगा, लेकिन सिर्फ एक ही पराठा बनेगा। बहुत ही झटपट ये पराठे बन के तैयार होंगे और बहुत ही मज़ेदार। तो चलें ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं, एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको जो है ये पूरी रेसिपी बनाने में कोई परेशानी ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो पराठे बनाने के लिए सबसे पहले आटा लगाएंगे। यहाँ पे मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है, मैं यहाँ पे आटे से बना रही हूँ, आप चाहें तो मैदा यूज़ कर लें। और दो टेबलस्पून मैंने इसमें सूजी डाली है और इसका फ्लेवर और इन्हांस करने के लिए, मिस्सी रोटी वाला फ्लेवर देने के लिए इसमें मैंने बेसन डाल दिया है दो टेबलस्पून। नमक डाल दिया है हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा, आपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। और ये एक बड़े साइज़ का आलू है जो मैंने आपको शो किया है। इस साइज़ का आलू आप लेके इसको बॉईल करके और आटे के अंदर घिस लीजिए। इसको मैंने पूरा अच्छे से घिस लिया है और अब इसके अंदर थोड़ा सा हम फ्लेवरिंग डालेंगे। फ्लेवरिंग के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून और साथ में डाल देंगे इसमें हाफ़ टी स्पून ही चाट मसाला। इन सारी चीज़ों को हम पहले मिक्स कर लेंगे ताकि आलू के अंदर जितना भी मॉइस्चर है वो हमारे आटे में पहले अच्छे से मिक्स हो जाए। अब डालेंगे इसके अंदर तेल। तो यहाँ पे मैंने दो टेबलस्पून के करीब तेल डाल दिया है, नॉर्मल रिफाइंड ऑयल है। इसको जो है हम आटे के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तेल को अच्छे से मिक्स करने के बाद आटे में तो हम इसको गूंद लेते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करके डालेंगे और इसका हम थोड़ा सा मीडियम टू सॉफ्ट आटा लगाएंगे, क्योंकि सूजी है, बेसन है, वो पानी एब्जॉर्ब करती है। तो अगर आप इसको बहुत ज़्यादा टाइट आटा लगाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा बाद में सख्त हो जाएगा। तो इसका मैंने ये मीडियम आटा लगा के तैयार कर लिया है। इसको पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट दे देते हैं और जब तक ये रेस्ट हो रहा है इसके अंदर की फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। बाय मिस्टेक कैमरा ऑफ हो गया था तो क्लिप जो है रिकॉर्ड होने से रह गई है। यहाँ पे मैंने दो टेबलस्पून के करीब बटर लिया है और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया डाला है। अगर आपका मक्खन सॉल्टेड है तो इसमें आप नमक मत डालिए, वरना आप इसमें हाफ़ टी स्पून नमक डाल लीजिए। वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च डाली है मैंने और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें गार्लिक पाउडर डाला है। आप चाहें तो गार्लिक को जो है बारीक पीस के इसमें आप ऐड कर सकते हैं। तो ये बेसिकली हमारा garlic bread वाला जो फिलिंग होती है, बटर जो बनता है, ये बन के तैयार हो चुका है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इसको साइड में रख लेते हैं। और आटे ने भी अच्छे से रेस्ट कर लिया है तो आटे को एक बार थोड़ा सा और गूंद लेते हैं ताकि ये अच्छे से चिकना आटा हो जाए। देखिए अच्छे से जो है आटा मैंने इसको दोबारा से गूंद लिया है, ये चिकना हो चुका है। तो अब आटे के पेड़े बना लेते हैं पराठे बनाने के लिए। तो पराठों के हिसाब से मैंने थोड़े से बड़े साइज़ के पेड़े बनाए हैं। तीन तो बड़े साइज़ के बन गए मगर एक छोटा सा बन गया है। तो इसको जो है पहले हम थोड़ा सा आटा लगा के इसको प्रेस कर लेते हैं और इसको जो है एक फ़्लैट बॉल सी इसकी जो टिकिया है वो बना लेते हैं। अब इसको जो है हम बेल लेते हैं। तो इसकी मैं एक बड़ा पराठा बेल रही हूँ। तो मैंने सिंपल सी काउंटर टॉप पे थोड़ा आटा लगा के और इसको रोटी की तरह एक बड़ी सी मैंने इसकी रोटी बेल ली है। अब इसके ऊपर जो बटर बना के रखा था तैयार करके, तो वन टीस्पून के करीब मैंने इस पर बटर जो है अच्छे से पूरे पराठे पे अच्छे से फैला दिया है।
देखिए अच्छे से बन लग गया है ये। तो ये हमारा आलू का गार्लिक बटर पराठा बन के तैयार हो रहा है। अब इसकी लेयर लगाने के लिए, लच्छे लगाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको हम जिस तरीके से बचपन में हम लोग पंखा फोल्ड करते हैं ना, पेपर से जो पंखा बनाते थे, उसी तरीके से इसको हम फोल्ड करेंगे। तो सिंपली आप इसको उठाइए कोने से और इसको जो है इसको इसको मोड़ते चले जाइए। तो ये देखिए अच्छे से ये बन रहा है, बस आसानी से बन जाएगा। बस इसको उठाना है और आगे की तरफ इसको मोड़ देना है। और अब इसको हम फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के लिए नॉर्मली हम लच्छा पराठा में इसको सामने से फोल्ड करते हैं, मगर हम इसमें सामने से फोल्ड नहीं करेंगे वरना सारी धनिया की फिलिंग निकल जाएगी। इसको हम आगे से घुमा के फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने घुमाना है और ये अच्छे से जो है लेयर वाला जो है ये पराठे का जो है पेड़ा बन के तैयार हो जाएगा। मैं एक और आपको दिखाती हूँ। बस आपने बटर फैलाने के बाद रोटी पे पंखे की तरह, पेपर फ़ैन की तरह इसको जो है फोल्ड कर लेना है और आराम से फोल्ड करने के बाद इसको आगे से मोड़ना है। इसकी ऊपर की लेयर से नहीं मोड़ना है, इसको आगे की तरफ से मोड़ के और इसका जो कोना है वो नीचे की तरफ दबा देना है। इसी तरीके से मैं बाकी के पेड़े भी बना के तैयार कर लेती हूँ। तो ये सारे पेड़े बना के मैंने तैयार कर लिए हैं और जो बटर बनाया था देखिए बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट मैंने आपको बताया था, चार पेड़ों में जो है बिल्कुल सही बटर यूज़ हो चुका है। तो बस सिंपली इसको जो है हमने सूखे आटे में लगाना है और इसको हल्के हाथ से हमने बेलना है, बहुत बड़ा नहीं बेलना है वरना इसके सारे लच्छे जो हैं वो आपस में चिपक जाएंगे। और जिस मेथड से हमने इसको फोल्ड किया था उसकी वजह से देखिए बटर और धनिया जो है ना आपकी काउंटर टॉप पे या फिर जिस पे पटे पे आप बेल रहे हैं उस पर नहीं चिपकेगा। देखिए बिल्कुल भी नीचे नहीं चिपक रहा है। तो ये इसका फोल्डिंग मेथड का तरीका इसका यही है। तो ये अच्छे से बेल चुका है। तो चलें इसको मैंने जो है तवा जो है गर्म करने रख दिया था, उस पर अब इसको फ्राई कर लेते हैं। तो सिंपली आपने इसको तवे पे डालना है मीडियम फ्लेम पे, और जब तक इसका कलर जो है एक तरफ से बिल्कुल ड्राई ऊपर से फील ना होने लगे तब तक आपने इसको पलटना नहीं। और जब ये ड्राई हो जाए तो इसको पलट दीजिए और इसको फिर आप घी से या बटर से जिसमें भी चाहें आप इसको जो है सेकना चाहते हैं इसमें आप सेक लीजिए। हल्के हाथ से सेकेंगे और आंच को जो है ना मीडियम टू लो ही रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे वरना पराठे जो है ना क्रिस्पी बन के तैयार नहीं होंगे। और दोनों तरफ से अलट पलट करके इसको जो है अच्छा सा हमने गोल्डन ब्राउन होने तक इसका वेट कर लेना है, सिकने तक का, और ये कुरकुरा सा पराठा जो है बन के तैयार हो जाएगा। देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना। और ये जो है आपको मिस्सी रोटी का, आलू के पराठे का, garlic bread का, हर चीज़ का फ्लेवर देने वाला है, क्योंकि ये बहुत ही डिलीशियस ये पराठे बन के तैयार हुए थे। तो ये एक एक करके मैंने सारे पराठे सेक लिए हैं और गर्मा गर्म ये जो है पराठे बन के तैयार हो चुके हैं। इसको अचार के साथ, दही के साथ सर्व कीजिए, ऊपर से थोड़ा सा बटर डाल के सर्व कीजिए। और देखिए इसके लच्छे देखिए कितने अच्छे से खुले हैं और ये कितना क्रिस्पी पराठा बन के तैयार हुआ है और बहुत ही मज़ेदार। आप इस रेसिपी को नाश्ते में ट्राई कीजिए, मुझे उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। बनता बहुत जल्दी है और बनता बहुत ही मज़ेदार है। लंच बॉक्स में, बच्चों के टिफ़िन में आप दे सकते हैं, ये सबको ये बहुत पसंद आएगा। तो उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मिलते हैं एक और मज़ेदार सी वीडियो में। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar।